Hello everyone, the political master में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CBSE board exam दो हज़ार बाईस के बारे में। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता ही है कि CBSE ने अपने एग्ज़ाम पैटर्न में पूरी तरह से बदलाव किया है। यानी अब जो CBSE के दोस्तों एग्ज़ाम होंगे वो दो प्रकार से होंगे, यानी टर्म वन और टर्म टू में। तो दोस्तों आज की वीडियो इसी पर होने वाली है कि हमें कैसे इस टर्म वन और टर्म टू के एग्ज़ाम की तैयारी करनी है, हमें कॉन्सेप्ट पे फोकस करना है या एमसीक्यूज़ पर फोकस करना है। दोस्तों इस पूरी वीडियो में आप बने रहिए, इसे स्किप ना कीजिए क्योंकि वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। हम पूरे फैक्ट की बात करेंगे बिना किसी ड्रामेबाजी के, जैसे कि आप सभी लोग यूट्यूब पे लगातार देख ही रहोगे अदर्स चैनलों पर। तो दोस्तों यहाँ पर कोई ड्रामेबाजी नहीं होने वाली है, बस हम फैक्ट और जो सही है दोस्तों वही बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कर दें, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें दोस्तों। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं टर्म फर्स्ट एग्जाम की, जो नवंबर से दिसंबर के बीच करवाए जाने हैं CBSE द्वारा। और इस एग्ज़ाम के अगर हम बात करें तो इसमें सिलेबस कितना आएगा दोस्तों, तो सिलेबस जो आ रहा है वो पचास प्रतिशत आ रहा है, जो घटकर पैंतीस प्रतिशत भी हो सकता है अगर CBSE ने सिलेबस में कटौती की पिछली बार की तरह, जो इस साल एग्ज़ाम में जो हमने देखा कि इस प्रकार जो है कुल सिलेबस का तीस प्रतिशत काटा गया था, राइट। एग्ज़ाम टाइम क्या होगा दोस्तों, टाइमिंग क्या होगी, जो है एग्ज़ाम नब्बे मिनट यानी डेढ़ घंटे का कुल एग्ज़ाम होगा। और एग्ज़ाम में क्वेश्चन कैसे पूछे जाएंगे, पेपर में क्वेश्चन कैसे होंगे दोस्तों, तो पेपर में जो क्वेश्चन होंगे वो एमसीक्यू बेस्ड होंगे, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे। अब ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन किस आधार पर निर्धारित किए जाएंगे, कौन कौन से क्वेश्चन में शामिल होंगे, तो दोस्तों इसमें असर्शन रीजनिंग शामिल किया जाएगा, केस बेस्ड क्वेश्चन होंगे और कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन इस एमसीक्यू में शामिल किए जाएंगे। और दोस्तों मैं आपको बताते चलूँ, जो टर्म फर्स्ट एग्जाम है जो नवंबर दिसंबर में दोस्तों इसे अनिवार्य किया गया है। जी हाँ, ये कंपलसरी है, ये देना ही होगा एनी how, चाहे कोरोना हो या ना हो। अभी इस पर आते हैं कि इसे कोरोना की स्थिति में कैसे लिया जाएगा, तब तक हम बात कर लेते हैं दोस्तों टर्म सेकेंड एग्ज़ाम की। टर्म सेकेंड एग्ज़ाम दोस्तों जो कब लिया जाएगा, जो लिया जा सकता है मार्च अप्रैल, या दोस्तों ये मई भी हो सकता है, अप्रैल मई भी घोषित किया जा सकता है, जो अभी जितने भी बातें पता चल रही हैं। इसमें भी कुल सिलेबस को दोस्तों पचास प्रतिशत आएगा, जो घटकर पैंतीस प्रतिशत हो सकता है, यानी दोनों टर्म में पचास पचास प्रतिशत। अगर CBSE ने कुछ कटौती करती है तो दोस्तों पैंतीस प्रतिशत यानी पंद्रह प्रतिशत इस सिलेबस से, पंद्रह प्रतिशत फर्स्ट टर्म के सिलेबस से काट लिया जाएगा। एग्जाम टाइम दोस्तों क्या होगा, इसमें दो घंटे का पेपर होगा। एग्जाम टाइप में अगर हम बात करें तो क्वेश्चन पेपर कैसे होंगे दोस्तों, सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे, यानी प्रश्न उत्तर हिसाब से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। क्वेश्चन कैसे होंगे दोस्तों, तो इसमें क्वेश्चन होंगे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे, ठीक है दोस्तों। और ये मैं आपको बताते चलूँ कि ये जो टर्म सेकंड है ये अनिवार्य नहीं है दोस्तों, ये कंपलसरी नहीं है, याद रखना।
राइट, यहाँ पे क्लियर हो जाता है। तो चलिए हम दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब जान लेते हैं दोस्तों कौन सा पेपर ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, टर्म फर्स्ट या टर्म टू। तो टर्म फर्स्ट की अगर हम बात करें दोस्तों तो हमने हमें पता है जो CBSE के नोटिफिकेशन है उसमें कहा गया है कि टर्म फर्स्ट जो है ये जो नवंबर दिसंबर में होगा, फर्स्ट टर्म के सिलेबस को कंप्लीट करने के बाद, है ना। और ये नब्बे मिनट के यानी डेढ़ घंटे का पेपर होगा। इसमें टोटल जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे दोस्तों वो एमसीक्यूज होंगे। अब ये मैंने आपको बताया दोस्तों कि ये कंपलसरी है, ये एनी एनी how इसको लिया जाएगा, इसको करवाया जाएगा, CBSE ने पहले ही बता दिया है। अब मान लेते हैं दोस्तों अगर कोरोना नहीं होता है, अगर कोरोना की सिचुएशन नहीं आती है, तो जो फर्स्ट टर्म का जो पेपर है जो नवंबर दिसंबर में करवाए जाने हैं तो दोस्तों ये आपके स्कूल में ही होंगे। जी हाँ दोस्तों, स्कूल में होंगे और स्कूल में होंगे और जो एक्सटर्नल एग्जामिनर दोस्तों वो आएंगे आपके स्कूल में और पेपर कंडक्ट करवाया जाएगा, जैसे बोर्ड का सेंटर पड़ता था ठीक वैसे ही। लेकिन इसमें एक थोड़ा सा चेंज है दोस्तों, पहले आपको स्कूल से बाहर जाना पड़ता था, लेकिन अब अभी इस टाइम आपको अपने स्कूल में एग्ज़ाम देना होगा और बाहर से एक्सटर्नल आपके स्कूल में आएंगे। ये क्लियर हो जाता है दोस्तों। ये मैं वो सिचुएशन बता रहा हूँ जो नॉर्मल सिचुएशन है, जब कोरोना की स्थिति ना हो। अब यहाँ पर दूसरी चीज सिचुएशन क्या है दोस्तों, तो यह है कि यदि कोरोना हो जाए, यदि कोविड नाइन्टीन का केस लगातार बढ़ रहा है, तो ऐसी स्थिति में दोस्तों क्या होगा, तो ऐसी स्थिति में जो आपका एग्ज़ाम स्कूल में होने वाला था, अब इस एग्ज़ाम को स्कूल में ना करवा कर, जी हाँ दोस्तों, ना करवा कर ऑनलाइन या किसी और तरीके से आपके घर पर एग्ज़ाम लिए जाएंगे। ठीक है, यदि स्कूल में होंगे तो आप आज पेपर दे के आ रहे हो, कल आपका रिजल्ट आ जाएगा, इस तरह से एग्ज़ाम लिए जाएंगे। यदि घर पर होंगे तो दोस्तों वो ऑनलाइन और ऑफलाइन बेस पर ये क्वेश्चन होंगे। ठीक है, यानी एनी how term first का एग्ज़ाम क्लियर किया गया है कि ये कंपलसरी है। तो दोस्तों यहाँ आपको पता चल जाता है कि जो सबसे इम्पोर्टेंट टर्म्स है वो है फर्स्ट टर्म वाला, जो नवंबर से दिसंबर के बीच कंडक्ट करवाया जाएगा CBSE के द्वारा। तो हमें फर्स्ट टर्म पर अधिकांश फोकस करना है, राइट, ये क्लियर हो गया। अब जैसे कि दोस्तों हमने आपको बताया कि टर्म टू की अगर हम बात करें तो टर्म टू पता है कि दोस्तों दो घंटे का पेपर होगा और दो घंटे के पेपर में सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन और लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसे हमें लिखित परीक्षा स्कूल में देनी पड़ेगी, राइट। अगर मान लेते हैं कि ये सिचुएशन कोविड नाइन्टीन का हो जाता है, यहाँ पर भी कोरोना हो जाता है, आ, मार्च अप्रैल तक देश में स्थिति ख़राब हो जाती है दोस्तों, तो ऐसी स्थिति में ये कहा गया है कि ये जो टर्म सेकंड का जो एग्ज़ाम है वो क्या होगा दोस्तों, ये भी नब्बे मिनट का एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन हो जाएंगे। ठीक है, तो ये इसमें अब यहाँ पर दोस्तों मान ले तो मान लेते हैं यहाँ पर कि सिचुएशन नब्बे मिनट के एम सी क्यू बेस भी क्वेश्चन वाली नहीं रहती है, तो ऐसी स्थिति में फर्स्ट टर्म का ही बेस बनाकर आपको पास किया जाएगा, उसी के आधार पर आपको नंबर दिए जाएंगे। ये पूरी तरह से आपको जान लेना है, यानी हमें फर्स्ट टर्म में पूरी फोक पूरी तरीके से फोकस करना। ऐसा नहीं है कि यार ये तो भी फर्स्ट टर्म हम सेकंड टर्म में मेहनत कर लेंगे, तो ऐसा जो भी विद्यार्थी सोच रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा गलत सोच रहे हैं दोस्तों। तो अभी आपको आज से ही अपने फर्स्ट टर्म की प्रिपरेशन तैयार कर दे तैयार तैयारी करनी शुरू कर देनी है। अब हमारे सामने जो सबसे प्रस, बड़ा प्रश्न बनता है दोस्तों की तैयारी कैसे करें। अभी तक तो हम जो भी तैयारी करते आ रहे थे CBSE के सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी करते आ रहे थे, अभी हम सब्जेक्टिव पर ज़्यादा फोकस कर रहे थे, क्योंकि अब दोस्तों यहाँ पर यह कह दिया गया है कि जो आपका फर्स्ट पेपर वह पूरी तरीके से क्या होगा, एम सी क्यू बेस्ड होगा। तो अब हमें तैयारी कैसे करनी है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं हमें तैयारी कैसे करनी है। तो अगर मैं कहूं कि हमें एम सी क्यू बेस पर तैयारी करनी है तो दोस्तों बिल्कुल भी गलत है। सिर्फ एम सी क्यू बेस ही तैयारी काफ़ी नहीं है। अगर मैं कहूं कि आपको सब्जेक्टिव पर फोकस करना है, एम सी क्यू पर फोकस नहीं करना है, तो ये भी गलत है दोस्तों। अब हमें तैयारी कैसी करनी है दोस्तों, हमें तैयारी करनी है एम सी क्यू प्लस में सब्जेक्टिव, दोनों तरीके से तैयारी करनी है। मैं आपको यहाँ पर बता दूं दोस्तों, आपको बहुत से जगह पर ऐसे बहुत सी किताबों का प्रचार किया जाएगा बहुत से चैनलों पर कि आप ये किताब प्रेफर कीजिए, इससे पढ़िए, इस राइटर की बुक पढ़िए, मार्केट में ये बुक लॉन्च हो चुकी है जो CBSE द्वारा पैटर्न पर नए सिलेबस के अकॉर्डिंग क्वेश्चन बनाए गए हैं। तो दोस्तों मैं अभी से आपको बताता चल रहा हूँ कि ऐसे किसी भी बुक पर भरोसा ना करें, ये सब और सिर्फ और सिर्फ मार्केटिंग के ज़रिए अपनी पुस्तकें बिकवाने की कोशिश करेंगे। मैं आपको एक बात गारंटी से कह देता हूँ, विदाउट एन सी ई आर टी, यानी एन सी ई आर टी से बाहर एक भी क्वेश्चन आपके नहीं आने वाले हैं। एन सी ई आर टी आपको लेकर चलना है और एन सी ई आर टी को आपको बहुत पूरी तरीके से पढ़ लेना है। एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, जितना मर्जी एन सी ई आर टी आप अपने सब्जेक्ट को पढ़ोगे उतने अच्छी तरीके से आप अपने पेपर को कर पाओगे। मैं गारंटी देता हूँ, आप एन सी ई आर टी से बेहतर किसी और बुक को नहीं पा सकते दोस्तों। एन सी ई आर टी के अलावा आपको किसी बुक पर फोकस नहीं करनी है, राइट। इसके अलावा दोस्तों हमारे चैनल के द्वारा हम आपको एन सी ई आर टी के आधार पर ही तैयारी करवाएंगे, ना किसी बुक के, ना ही किसी और के तरीके से। आपकी जो एन सी ई आर टी है उसी एन सी ई आर टी दोस्तों हम आपको सब्जेक्टिव प्लस में एम सी क्यूज़ के आधार पर आपसे आपको तैयारी करवाएंगे। तो दोस्तों इसी बात पर एक लाइक तो बनता है। यदि आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। तो मैं आपको बताते चलूँ दोस्तों, हमें तैयारी कैसे करें, मैंने आपको बता दिया कि हमें एम सी क्यू और प्लस में सब्जेक्टिव दोनों लेके चलना है, किसी एक को लेकर नहीं, दोनों को लेकर चलना है, तभी जाकर हम अपने टर्म फर्स्ट और टर्म टू की अच्छी से तैयारी कर सकते हैं।
अब बहुत से छात्र पूछेंगे, प्रश्न उनका ये होगा तो सर यहाँ पर तो CBSE ने सिर्फ एमसीक्यू की बात करी है। तो मेरे दोस्तों हम एमसीक्यू तभी सोल्व कर पाएंगे जब हम ncert को सही तरीके से कॉन्सेप्ट के तरीके से समझेंगे। यदि आपने एक बार ढंग से कॉन्सेप्ट समझ लिया तो दोस्तों उससे कितने भी प्रकार के एमसीक्यू क्यों ना बना दिए जाएं, आप उस एमसीक्यू को आसानी से हल कर सकते हैं। दोस्तों ऐसा ही किसी भी एग्जाम में होता है। आप अदर अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात करें, चाहे आई ए एस की बात करें, यू पी एस सी की बात करें, यू पी पी सी एस की बात करें दोस्तों, तो अधिकतर छात्र क्या करते हैं, कोई एमसीक्यू रटता नहीं है। आप दस हज़ार एमसीक्यू रट लेंगे, राइट, आप एक लाख एमसीक्यू रट लेंगे तो रटने से कुछ नहीं होता दोस्तों। एमसीक्यू रटना खतरे से खाली नहीं है। आप अगर आपने अगर एमसीक्यू रटा तो आप इस एग्ज़ाम में अच्छे नंबर प्राप्त नहीं कर सकते। तो सही यही होगा दोस्तों कि हम अपने ncert को फॉलो करें। ncert को एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, जब तक समझ में ना आए तब तक उस चैप्टर को पढ़ते रहें दोस्तों, क्योंकि हमारे लिए ncert ही दोस्तों एक प्रकार की नाव है जो हमें इस समुंदर यानी CBSE जैसे समुंदर से पार करवाएगी। तो क्लियर हो गया दोस्तों, किसी बुक पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है, कोई प्रचार करे उस पर ध्यान नहीं देना है, क्योंकि अब लगातार निकल कर आएंगे और आपको बहलाने फुसलाने की कोशिश की जाएगी कि आपको इस बुक से पढ़ना है, उस बुक से पढ़ना है, फलाना चैनल से पढ़ना है। दोस्तों ncert से बढ़कर और कोई बुक नहीं है। ncert से ही आपके सिलेबस है, आपका प्रश्न वहीं से पूछा जाएगा। क्लियर हो गया? चलिए, I hope ये पूरा टॉपिक आपको सही तरीके से क्लियर हो गया जो मैं आपको समझाना चाहता था कि हमें कहाँ से कैसे पढ़ना है, कौन सा टर्म सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो टर्म फर्स्ट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हो सकता है सेकंड टर्म तक अगर सिचुएशन ख़राब हो जाए तो वो सेकंड टर्म का एग्जाम पूरी तरह से कैंसिल कर दिया जाएगा और फर्स्ट टर्म जो है आपका एनी how करवाया जाएगा, जो अनिवार्य है, कंपलसरी है। दोस्तों अगर आज के टॉपिक से संबंधित अगर कोई डाउट है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, इसका उत्तर दिया जाएगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी दोस्तों तो इसे लाइक कर दें, इसे शेयर कर दें और आदि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। हमें यूट्यूब पर सपोर्ट कीजिए, आपका सपोर्ट हमारे लिए बहुत ही मायने रखता है और हमें बहुत ज़्यादा प्रोत्साहन देता है ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो बनाने के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।